हेलो, आज हम आपके पाठ्यक्रम में जो अंतिम छंद है, शिखरिणी, इसे देखते हैं। बाकी के छंद अपने पिछली कक्षाओं में पढ़ लिया है, यह आपके छंदों में अंतिम छंद है। शिखरिणी छंद देखते हैं क्या है। इसके प्रत्येक चरण में क्रमशः यगण, मगण, नगण, शगण, भगण, एक लघु, एक गुरु का विधान है। यहाँ मैंने एक लिखा नहीं है, अब यहाँ अगर कुछ नहीं लिखा हुआ है तो इसका मतलब है एक। एक लघु, एक गुरु का विधान है। यानी अब देखो ये गण है तो सीधी सी बात है, शिखरिणी भी वर्णिक छंद है। चाहे तो आप लिख लेना कि यह वर्णिक छंद है। ऊपर वाली सबसे पहले पंक्ति में लिख लेना है आपको, यह वर्णिक छंद है। इसके प्रत्येक चरण में क्रमशः यगण, मगण, नगण, सगण, भगण, एक लघु और एक गुरु का विधान है। अब इतने जो है गण है, एक लघु गुरु है तो कितने गण हो जाएँगे? प्रत्येक चरण में पाँच गण व लघु गुरु होता है। ये गुण नहीं है, ये गुरु है। आप गुरु उसको कर लेना, ठीक है ना। अतः प्रत्येक चरण में सत्रह वर्ण होते हैं। पाँच गण है, पाँच तीन पंद्रह, यानी एक गण में जो तीन वर्णों का समूह है तो पाँच गण से पंद्रह वर्ण हो जाएँगे और एक लघु सोलह और एक गुरु सत्रह। देखते हैं कैसे है। अनूठी आभा से, सरल सुषमा से, सुरस से बना जो देती थी बहुगुणमयी भू विपिन को। निराले फूलों की विविध दल वाली अनुपमा जड़ी बूटी हो हो बहु फलवती थी, विलसती थी। प्रकृति का वर्णन है। अब ये देखो इसमें अनूठी, सबसे पहले क्या है इसमें? सबसे पहले इसमें है यगण। शिखरिणी में सबसे पहले यगण है। तो यगण का सूत्र क्या है? य मा ता। कल वो लिख के बता दिया था मैंने गणों को किस प्रकार पढ़ते हैं। तो पिछले वाले अगर किसी ने नहीं देखी, ये वीडियो पहली बार देख रहा है तो इसे जस्ट पिछले वाला जो वीडियो आप देख सकते हो, गणों का सूत्र वीडियो देख सकते हो। इसके अलावा जो मालिनी छंद वाला वीडियो है उसमें भी आप देख सकते हो गणों की गणना किस प्रकार करते हैं, उसमें देख लेना। तो यगण में पहला लघु, फिर गुरु और फिर गुरु। यहाँ लघु है, ये गुरु है, ये गुरु है। इतनी बार अपन ने कक्षा ले ली है, आप अपने हिसाब से देख लेना। देखो ये मगण है, मैंने यहाँ पर मैं लिखा है, यानी उसमें दूसरा गण मगण है। ये देखो शिखरिणी छंद में दूसरा गण मगण है। तो मगण में यहाँ देखो, ये मैं लिखा है मैंने तो मा ता रा, मा गुरु है, ता गुरु है और ये रा भी गुरु है। तो यहाँ पर आ गुरु है, भा गुरु है और से गुरु है। नगण में तीनों ही लघु है, ये तीनों सरल लघु हो गए। सगण में प्रारंभ में दो लघु और फिर गुरु है, ये मैंने इसके चिन्ह लगा दिए हैं और ये इसका लिख दिया है। इस प्रकार इसमें देखो कितने गण हो गए, एक, दो, तीन, चार, पाँच गण हो गए। एक लघु और एक गुरु हो गया, ये लघु है अंत में और ये गुरु है। कुल मिला के यहाँ पर वर्ण हो गए सत्रह। इसी प्रकार आप आगे वाले की भी गणना कर सकते हो। अंतिम में भी मैंने देखो गणना करके देखी है यहाँ पर। इन तीनों वर्णों से अपने एक गणों का समूह बनाया है। जो ये पहला यगण है, ये मगण है, ये नगण है, ये सगण है, ये भगण है। अंत में लघु है, गुरु है, सभी को गिनने के ऊपर ये सत्रह वर्ण बनते हैं। तो सत्रह वर्ण किस कौन से छंद की पहचान है? शिखरिणी की। अब देखो इसका सूत्र अपन देख लेते हैं। जो नेट जेआरएफ की तैयारी के लिए ये मेरा वीडियो देखते हैं उनके लिए ये अब आगे की बात है ना, बहुत ध्यान देने की है। या तो भी ध्यान देने की बात तो बीए फाइनल के बच्चों के लिए भी है, लेकिन उनके लिए देखो सिर्फ मैं लिख दूंगी वो काफ़ी है। लेकिन सूत्र जैसे अपन देखते हैं नेट जेआरएफ की तैयारी करते हैं, आगे कंपटीशन की भी तैयारी करते हैं, तो उसमें हर छंद का सूत्र याद होना चाहिए। तो सारे छंदों का मैं वीडियो बना नहीं रही हूँ, और तो इसमें सूत्र किस प्रकार बनाते हैं ये देखते हैं। तो हर छंद का ये जो गण है, हर गण का अपन पहला अक्षर यहाँ पर लिख लेते हैं। पहला ये गण है, हमने ये लिख लिया। फिर दूसरा मगण है, ये मैं लिख दिया अपन ने। तीसरा नगण है, ने लिख दिया। फिर चौथा सगण है, से लिख दिया। पांचवा इसमें भगण है, तो अपन ने यहाँ पर भय लिख दिया। छठवां यहाँ पर लय है, अपन ने यहाँ पर लय लिख दिया। और अंत में यहाँ पर क्या है, गुरु है। ठीक है, ये अंत में गुरु है, तो यहाँ पर अपन ने यहाँ पर ग लिख दिया। गुरु नहीं लिखा है, सिर्फ ग लिखा है।
अब इसको देखो, जो एक सार्थक शब्द जो अपने को याद हो जाए, ऐसा शब्द अपने को इनका बनाना है। तो अपने को इनका अर्थ बनाना है जैसे यमन। यमन की या तो किसी बच्चे का नाम लिख लो, या आपके अगर हिस्ट्री है तो यमन देश में, यमन देश में, देश का नाम था पहले प्राचीन समय में यवन, यमन है ना, तो यमन। और इसका अपन संभलेगा, यमन अपने आप संभल जाएगा, यमन संभलेगा। इसके अपन याद रखने के लिए इसको आगे मात्रा लगा देते हैं, ठीक है। तो शिखरणी छंद का सूत्र बन गया। यहाँ अपन जो अपने को यहाँ पर देखो मात्रा नहीं लगानी है, क्योंकि अगर आप लोग यहाँ मात्रा लगाओगे नोट्स में तो ये जो है अगर आप कल को फिर एग्ज़ाम देते समय याद करोगे इसको, है ना, तो शायद आपके दिमाग में बैठ सकता है कि संभलेगा, मैं यहाँ पर अनुस्वार लगा हुआ है तो ये गुरु हो जाएगा। नहीं, स के साथ में कभी भी गुरु नहीं आता है। जो सगण है, सगण के साथ में कभी भी गुरु नहीं आता। ये माता राज्यभान न स लेगा, ठीक है। तो, तो स लघु से प्रारंभ होता है। अगर यहाँ पर आप बिंदी लगाते हो सूत्र में तो आपके दिमाग में ये बिंदी बैठ जाएगी और आपका शिखरणी छंद गलत हो सकता है। तो आप इसको केवल मन में ही याद रखें, सूत्र के तौर पर इसके ऊपर बिंदी ना लगाए हैं, ठीक है। तो शिखरणी छंद का जो सूत्र हो जाएगा, शिखरणी यमन संभलेगा, शिखरणी यमन संभलेगा, यानी हे शिखरणी यमन संभल जाएगा अपने आप। तो ये अपने को याद रखना है। पहले यगण, फिर मगण, नगण, सगण, भगण, अंत में एक लघु और एक गुरु। शिखरिणी का और उदाहरण देख लेते हैं। मनोभावों के हैं सतदल जहाँ शोभित सदा, कहा हंसा श्रेणी सरस सस क्रीड़ा निरत है, जहाँ हत्र मंत्री की या हृतंत्री की स्वर लहरी का नित्य उठती, पधारो हे वाणी बनकर वहाँ मानस प्रिया। अब यहाँ पर भी आप वर्णों की गणना कर लीजिएगा, जैसे कि मैंने पिछले में बताया था। इसकी प्रत्येक पंक्ति में सत्रह वर्ण है। ये हो गया आपका आज छंद का चैप्टर। अभी मैं आपके काव्य गुण की कक्षा डाल देती हूँ, उसको भी आप देख लेना। एक आपके जो आपके दोस्त है, जैसे और भी बच्चे हैं, उनके पास भी आप ये वीडियो भेजो, ताकि जो बच्चे कॉलेज में नहीं आ पा रहे और जैसे दूर दराज बच्चे हैं, इंटीग्रेटेड वाले भी बच्चे भी दूर दराज के हैं, जैसे उनकी कभी क्लासेस नहीं लग पाती है ना, तो वो बच्चों को, उन बच्चों को भी इनका फ़ायदा पहुँचे। तो आप ये है ना, जैसे देखो अपन देखते हैं नेट के ऊपर अपने को मिल सकती है सारी कक्षाएँ, छंद वगैरह सब और भी साइट पे अपन जाके देख सकते हैं, लेकिन उसमें कंपटीशन लेवल, प्रतियोगिता लेवल का दिखा हुआ होता है, तो आपके जिस हिसाब से आपको नंबर चाहिए वो इस तरह आपको नहीं मिल पाता है। इसलिए ये नोट्स केवल बीए फाइनल के बच्चों को ध्यान में रखते हुए है। अन्य उदाहरण मैं इसलिए लिखती हूँ कि ताकि कोई और बच्चा जैसे नेट जेआरएफ की तैयारी कर रहा है और भी कंपटीशन की देखता है तो उनके लेवल पे जैसे अच्छा लगता है तो लिख देते हैं, तो उनको भी ये वीडियो देखनी चाहिए। ठीक है, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।